हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है एक्साइज 8.3 से क्वेश्चन नंबर सेवन का one part. Chalk contain calcium, carbon and oxygen. भाई एक चौक में क्या क्या है? कैल्शियम है, कार्बन है, oxygen. In the ratio, ratio दे रखा ten ratio three ratio twelve. Find the percentage of carbon in the chalk. पहले आप देखेंगे एक जो चौक किससे, एक तो कैल्शियम से, कैल्शियम से बना हुआ है, ठीक है, फिर क्या है, कार्बन है इसमें और ऑक्सीजन। ओके, इसका रेशियो कितना है, टेन है, इसका कितना है, थ्री है और इसका ट्वेल्व है। अब कह रहा है हमें find the percentage of carbon, हमें कार्बन की परसेंट निकालनी। पहले टोटल पार्ट्स कितने हैं, टोटल पार्ट्स हमारे कितने हैं, तीन है, तो ten plus three plus twelve कितना हो जाएगा भाई, ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन और टेन ट्वेंटी फाइव। टोटल पार्ट्स हमारे हो गए ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब फ्रैक्शन, परसेंटेज अब या फ्रैक्शन देखेंगे, अगर हम फ्रैक्शन देखेंगे, फ्रैक्शन क्या हो रहा है किसका, हमें निकालना है कार्बन का। कार्बन टोटल हो जाएगा, तो कार्बन का कितना दे रखा है, थ्री दे रखा है, क्योंकि बीच में कार्बन है तो हमें थ्री लेना है। Okay, upon twenty five. Percentage निकालेंगे, इंटू हंड्रेड कर दो, ट्वेंटी फाइव फोर जा क्या हो जाएगा, हंड्रेड। देखो ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड और थ्री फोर जा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। तो हमारा इसमें जो कार्बन है कितना परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है। आपको ध्यान देना पड़ेगा, तीन चीज़ें, calcium, carbon and oxygen. Okay, तीनों का हमने, तीनों पार्ट्स का हमने जब वो किया सम कितना आ रहा था, ट्वेंटी फाइव आ रहा था। भाई जो उसका फ्रैक्शन है कितना, थ्री अपॉन ट्वेंटी फाइव बन जाएगा। हमें फ्रैक्स, हमें क्या निकालना, परसेंटेज निकालना, तो इंटू हंड्रेड कर दो तो ट्वेल्व परसेंट निकल गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें कह रहा, if in a stick of chalk carbon is three gram. भाई एक पूरी स्टिक है चौक की, ये स्टिक है चौक की, इसमें जो थ्री ग्राम क्या है, थ्री ग्राम जो उसका वेट है किसका, कार्बन का है। What is the weight of the chalk stick, तो पूरी चौक स्टिक का वेट कितना होगा, तो हम कहेंगे let the weight of chalk stick, chalk stick हमने लिया एक्स, भाई एक्स हो गया। अब हमें कार्बन को तो पता है भाई, कार्बन का कितना है, तीन ग्राम है, तो twelve percent of, twelve percent of carbon, twelve percent of carbon, carbon का कितना है भाई, कितना है, थ्री ग्राम है, ट्वेल्व परसेंट थ्री ग्राम आ रहा। तो अब हम क्या करेंगे, twelve upon hundred into x का ट्वेल्व परसेंट, भाई ये किसका है, ये ट्वेल्व परसेंट किसका है, एक्स का है, ठीक है। ट्वेल्व परसेंट ऑफ कार्बन हमारा थ्री ग्राम आ रहा, तो इक्वल टू कितना आ जाएगा, थ्री ग्राम। अब देखो हम चाहे तो इसको सीधे सीधे क्या कर सकते हैं, कट रहा है इसे सिक्स और ये ये फिफ्टी हो जाएगा। फिर टू से कट रहा टू थ्री जा सिक्स और टू ट्वेंटी फाइव। तो हमारा जो आ रहा है थ्री, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा एक्स के साथ, three x upon twenty five equal to three. Okay, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ये इसके नीचे यहाँ यहाँ क्रॉस में, तो थ्री एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, सेवेंटी फाइव हो जाएगा। और देखो x equal to seventy five upon ये थ्री नीचे आएगा, थ्री कितना आ जाएगा, थ्री से अगर करोगे तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो हमारा एक्स कितना आ रहा, ट्वेंटी फाइव है। एक्स क्या था, टोटल वेट ले रखा था हमने, जो टोटल वेट हमारा हो जाएगा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव ग्राम्स हो जाएगा। होगा कि नहीं? देखो भाई, हमने जो बोला था weight of the chalk stick हमने लिया था एक्स। अब हमें ट्वेल्व परसेंट ऑफ चौक कितना था, थ्री ग्राम था, तो हमने twelve upon hundred into x, क्योंकि एक्स का था ये, एक्स से हमने लिया था ना, टोटल से लिया था हमने, ये इक्वल टू में थ्री है। अब जब हमने इसको काटा, देखो ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड को काटा तो देखो टू से कट रहा था, टू सिक्स जा ट्वेल्व, यहाँ फिफ्टी आ रहा था, टू थ्री जा सिक्स, यहाँ ट्वेंटी फाइव। फिर हमने थ्री को एक्स से किया तो क्या है, three x upon twenty five आ गया, जो हमारे यहाँ का रखा, ये का रखा तो हमने क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो three x equal seventy five, seventy five upon three आ गया था नीचे, इसको काटेंगे तो ट्वेंटी फाइव ग्राम्स हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव ग्राम्स हो जाएगा।